Hello children, how are you all? I hope you all are hale and hearty, you all are fit and fine. So here we are starting another lecture on the topic that is rural livelihoods और जो आपका सिविक्स का चैप्टर है। इसके बाद आपका एक और चैप्टर रह जाएगा सिविक्स का, दैट इज अर्बन लाइवलीहुड्स। उसके बाद हमारा पूरा का पूरा सिविक्स भी कंप्लीट हो जाएगा, पूरा कोर्स। चलिए स्टार्ट करते हैं। और ये बहुत ही ईजी चैप्टर जिससे आप कनेक्ट कर पाओगे, क्योंकि ये बचपन से हम पढ़ते आ रहे हैं रूरल, और जब अर्बन की बात करते हैं और टॉपिक्स क्या कवर करेंगे, हम एक विलेज की स्टोरी करेंगे। उसके बाद हम ये देखेंगे कि डेप्ट क्या होता है, जो हो सकता है आपको पहली बार समझ आ रहा हो, और एग्रीकल्चर के बारे में पढ़ेंगे। ठीक है, लेट अस गेट स्टार्टेड। और स्टार्टिंग करने से पहले शुरू किसकी स्टोरी हो रही है, this is a story of Kalpattu village, जो कि कहाँ है, तमिलनाडु में है। विलेज का नाम क्या है, कलपत्तू, और ये कहाँ पे है, तमिलनाडु में है। यहाँ पे यही बताया गया है कि जो rural livelihoods होते हैं, एक होता है अर्बन एरियाज, एक होता है रूरल एरियाज। रूरल एरियाज में खासकर विलेजेस आते हैं। तो जहाँ ये विलेजेस आते हैं वहाँ पे लोग रहते कैसे हैं, यही तो इस चैप्टर में हम पढ़ने जा रहे हैं। लोग कैसे रहते हैं, कैसे सर्वाइव करते हैं, कैसे कमाते हैं, और ये सबको क्या बोला जाता है, लाइवलीहुड, कि वो जीते कैसे हैं। तो सबसे पहले स्टोरी कैसे है कलपत्तू विलेज की, जो तमिलनाडु में है। बहुत यहाँ पे लोग बहुत सारे अलग-अलग तरीकों का काम करते हैं, अलग-अलग तरीकों का काम करते हैं, यानी कि कुछ यहाँ पे क्या करते हैं, फार्म एक्टिविटीज करते हैं, कुछ नॉन फार्म एक्टिविटीज करते हैं। तो फार्म एक्टिविटीज होगी एग्रीकल्चर, और एग्रीकल्चर में वो क्या ग्रो कर रहे हैं, वो ग्रो कर रहे हैं पैडी, और नॉन एग्रीकल्चर एक्टिविटीज भी देखेंगे। ठीक है, here too there is non farm activities. तो वा-, क्या है, यहाँ से हम एक नोट्स भी बनाते रहेंगे। ठीक है, तो कैसे बनाएंगे, अपनी आप बुक ले लो। तो यहाँ पे सबसे पहले क्या कर रहे हैं, कलपट्टू विलेज कर रहे हैं हम। ठीक है, हम rural livelihoods कर रहे हैं। rural livelihoods के अंदर हमने क्या पढ़ना है, ये पढ़ना है कि rural livelihoods किसी भी विलेज के अगर हम देखें तो वहाँ पे फार्म एक्टिविटीज़ भी होती हैं। ठीक है, फार्म एक्टिविटीज़ भी होती हैं और नॉन फार्म एक्टिविटीज़ भी होती हैं। ठीक है, ज़रूरी नहीं है कि लोग सिर्फ फार्म एक्टिविटीज़ करते हैं, यहाँ पे नॉन फार्म एक्टिविटीज़ भी होती हैं। ठीक है, ये हमने समझा। चलो यहाँ पे आते हैं वापस। तो क्या होता है, such as making basket, utensil, pot, bricks, bullock carts. ठीक है, तो क्या कर रहे हैं, एक तो होता है कि फार्मिंग हो रही है, वो कुछ ना कुछ प्रोड्यूस कर रहे हैं, यानी कोई क्रॉप ग्रो कर रहे हैं। लेकिन जैसे कि हम देखें making basket, utensil, pot, brick, bullock carts etcetera, तो ये क्या हो रहा है, ये बन रहा है, तो ये नॉन फार्म एक्टिविटी में आ जाएगा, है ना। तो क्या करें आप, दो तीन एग्जाम्पल लिखते रहो साइड बाय साइड। ठीक है, तो यहाँ पे हम क्या देख रहे हैं, नॉन फार्म एक्टिविटी में बास्केट वीविंग हो रही है, है ना, बास्केट बन रही है, बास्केट वीविंग हो रही है।
उसके अलावा यूटेंसिल बनाए जा रहे हैं, यूटेंसिल यानी कि बर्तन बनाए जा रहे हैं। उसके अलावा क्या बनाया जा रहा है, यूटेंसिल्स के अलावा बास्केट वीविंग हो गई, यूटेंसिल्स हो गए, ब्रिक्स बनाई जा रही हैं, ठीक है, ब्रिक्स बना रहे हैं वो, बुल्लक कार्ट बना रहे हैं, तो ये सब बना रहे हैं। तो ये फार्म एक्टिविटी नहीं होती, बुल्लक कार्ट बना रहे हैं। तो फार्म एक्टिविटी क्या हो जाएगी, फार्म एक्टिविटी हो जाएगी कि वो कुछ ग्रो कर रहे हैं, कोई क्रॉप को क्या कर रहे हैं, ग्रो कर रहे हैं, और स्पेसिफिकली वो क्या ग्रो कर रहे हैं, वो पैडी ग्रो कर रहे हैं। पैडी यानी कि चावल, पैडी यानी कि राइस ग्रो कर रहे हैं, ठीक है। यहाँ तक समझ आया? चलिए आगे बढ़ते हैं, ठीक है। इसके बाद क्या है, ये जो विलेज है इसके अलावा यहाँ पे बहुत सारे पीपल अलग-अलग काम भी कर रहे हैं, सर्विसेज प्रोवाइड कर रहे हैं, ठीक है। ये तो हो गए काम। इसके अलावा, अ, हम वहीं जाते हैं, हम लिखते हैं यहाँ पे कि इसके अलावा वो सर्विसेज भी प्रोवाइड कर रहे हैं, ठीक है। क्या प्रोवाइड कर रहे हैं, सर्विसेज, ठीक है। ये तो काम कर रहे हैं वो, उसके अलावा सर्विस प्रोवाइड कर रहे हैं, यानी कि अपने हाथों से कोई काम करे जिसको दूसरे को लाभ हो रहा है। अब वो सर्विसेज देख लेते हैं कौन कौन सी है। सर्विसेज हो गई आपकी, ठीक है, प्रोवाइड कर रहे हैं सर्विसेज, ठीक है, सर्विसेज प्रोवाइड कर रहे हैं, जैसे कि होगी ब्लैक स्मिथ, जैसे कि होगी नर्स, जैसे teachers, washerman, weavers, barbers, cycle repair, merchant, mechanics and so on. There are also some shopkeepers भी है जो बाजार में लगे हुए हैं। तो यानी कि वो एक्टिविटीज़ तो कर रहे हैं जिसको हम बोलते हैं farm activities, non farm activities. इसके अलावा वो क्या प्रोवाइड कर रहे हैं, इसके अलावा वो प्रोवाइड कर रहे हैं सर्विसेज, यानी कि डॉक्टर्स हैं, नर्सेज हैं, ठीक है, टीचर्स हैं, इसके अलावा मेड्स हो सकती हैं, है ना, जो किसी घर में काम कर रहे हैं। इसके अलावा क्या है, बार्बर्स है, साइकिल मैकेनिक्स हैं। ये क्या है, ये सर्विस प्रोवाइड करके अपना, अपने जो उनको चीज़ आती है वो प्रोवाइड करके भी कमा रहे हैं, ठीक है। तो क्या हो गया, सर्विस लिखेंगे हम यहाँ पे, सर्विसेज यानी कि नर्स हो गई, ठीक है, यानी कि टीचर होगी जो पढ़ा रही है, वो सर्विस प्रोवाइड कर रही है, ठीक है, यानी कि सर्विस प्रोवाइड कर रहा है बार्बर, ठीक है, जो आपके बाल काट रहा है, ठीक है। इसके अलावा शॉपकीपिंग होगी, शॉपकीपर्स हैं जो आपको सामान बेच रहे हैं, आपको सर्विस मिल रही है। तो ये सारी चीज़ें पाई गई हैं इस विलेज के अंदर, और इस विलेज के नाम दिया गया है, ल-, कौन सा विलेज पढ़ रहे हैं, विलेज पढ़ रहे हैं हम कलपट्टू, जो तमिलनाडु में है। कहाँ है? तमिलनाडु में है।
ठीक है, यहाँ तक समझ आया। चलिए आगे बढ़ते हैं। इसके अलावा हमने देखा विलेज के अंदर, जब आप विलेज इमेजिन करते हो तो बड़ी सारी, क्योंकि ये साउथ इंडिया का विलेज है, राइट, तो साउथ इंडिया के विलेज में आपको पता है जब साउथ इंडियन फूड खाते हैं, डोसा, अ, इडली, सांभर, ठीक है, तो साउथ इंडिया उसको बहुत ही, जो साउथ इंडियन फूड है बहुत ही टेस्टी होता है, ठीक है। तो ये शॉप्स भी प्रोवाइड कर रहे हैं, तो वहाँ पे टी शॉप है, चाय की दुकानें हैं, ग्रोसरी शॉप है। ग्रोसरी शॉप यानी कि जहाँ पे आपको दूध, चाय, आटा, बेसिक चीज़ें, बिस्किट, ठीक है, ब्रश, छोटी छोटी चीज़ें मिलती हैं। बार्बर शॉप, बार्बर शॉप यानी कि बार्बर शॉप क्या है, जहाँ पे आपके बाल काटे जाते हैं, जहाँ पे आपकी हेयर ड्रेसिंग की जाती है, कलर लगाया जाता है, तो बार्बर शॉप। क्लॉथ शॉप जहाँ पे कपड़े मिल रहे हैं, टेलर जो कपड़े सी रहा है। And to fertiliser seed shop यानी कि यहाँ पे जो क्रॉप ग्रो हो रहे हैं उसके लिए फर्टिलाइजर्स लगते हैं, और जो फर्टिलाइजर्स यानी कि जो कीटनाशक हैं, ठीक है, केमिकल फर्टिलाइजर्स, पेस्टिसाइड फर्टिलाइजर्स जो मदद करते हैं सॉइल को अच्छे से रखने के लिए, पेस्ट, और, अ, दूसरा होता है पेस्टिसाइड जिसको कीटनाशक बोलते हैं। तो ये सारी मिल रही हैं। सीड शॉप भी है, सीड यानी कि जो बीज की दुकानें होती हैं वो भी मिल रही हैं। चार टी शॉप देखी गई हैं यहाँ पे, फोर टी शॉप्स हैं, और जो टिफिन सेल कर रही हैं, और टिफिन यानी कि डिब्बा, डिब्बा सेल कर रहे हैं, डिब्बा वाला होता है ना, डब्बा वाला, जो क्या करते हैं कि टिफिन सेल करते हैं। और टिफिन के अंदर क्या है, idli, dosa, upma and the morning snacks, vada, bonda and Mysore pak. तो देखो इडली, डोसा और उपमा तो पता ही होगा क्या होता है। इडली होती है वाइट कलर की, चावल से बनती है। डोसा जो होता है ब्राउन कलर का होता है, बड़ा वाला, ठीक है। उपमा होता है इट्स अ सेमी लिक्विड फॉर्म में आता है, ठीक है, खाने वाला, वो भी सूजी से और राइस से बनता है, ठीक है। अब ये देखो, ये होता है वड़ा, ये वड़ा भी देखा होगा। ये है एक नई चीज़ जिसको बोलते हैं मैसूर पाक, मिठाई टाइप होती है, और वो होता है बोंडा। तो ये सारी चीज़ें भी मिल रही हैं उस वाले आ, हम बोलें टिफिन सर्विसेज के अंदर। इसके अलावा ब्लैक स्मिथ है, गोल्ड स्मिथ नहीं पाए गए, ब्लैक स्मिथ पाए गए हैं, ठीक है। आ, एक होते सुनार, एक होते जो लोहे के काम करते हैं, ब्लैक स्मिथ, ठीक है। उसके बाद home, whose home serves the workshop. इसके अलावा यहाँ दुकान भी है और वर्कशॉप, अपने घर के अंदर ही उसने क्या बना रखा है, वर्कशॉप बना रखी है, ठीक है। चलिए, the village is surrounded by low hills. और क्या है यहाँ पे, जो हम बात करते थे, जब हमने बात किया स्टार्टिंग में कि मैम यहाँ पे फार्म एक्टिविटी हो रही है, तो क्या लिखा, ये क्या ग्रो कर रहे हैं, ये पैडी ग्रो कर रहे हैं, क्योंकि साउथ इंडिया में बहुत सारा कहते हैं कि हमने सुना ही होगा कि चावल, इडली, ये सब बहुत फेमस है। तो किससे बनती है सारी चीज़ें, राइस से। तो पैडी क्या हुआ, राइस हुआ। और आपको पता होगा जो कोस्टल एरिया है नीचे का, जो राइस होता है ना एज अ क्रॉप, उसको बहुत सारा वाटर चाहिए होता है, ठीक है। जब भी हम राइस की बात करते हैं, ठीक है, जब भी हम राइस की बात करते हैं, राइस की यानी कि राइस के क्रॉप को बोलते हैं, राइस के क्रॉप को क्या बोलते हैं, राइस के क्रॉप को पैडी बोलते हैं, ठीक है। तो राइस के क्रॉप को जो पैडी बोलते हैं, तो इसको ग्रो होने में Requires a lot of water, मतलब इसके अंदर बहुत सारा पानी चाहिए होता है, requires a lot of water. और जब हम पानी की बात करते हैं और हमें ये पता है कि ये वाला जो विलेज है वो कोस्टल एरिया में पड़ता है। अगर हम इंडिया का मैप देखें, यहाँ पड़ता है बे ऑफ बंगाल, ओके, यहाँ पड़ता है अरेबियन सी और यहाँ पड़ता है इंडियन ओशियन। तो ये एक इंडियन पेनिनसुला हुआ कि नहीं हुआ? और जो इंडियन पेनिनसुला है इसकी ये वाला सारा पार्ट जो है ईस्टर्न घाट वेस्टर्न घाट, ये क्या है? ये सारा क्या है? ये कोस्टल एरिया बोला जाता है, जहाँ पे पानी और बारिशें ज़्यादा हों। और तमिलनाडु सबसे नीचे का पार्ट है, तो यानी कि जब राइस को वाटर की रिक्वायरमेंट है उसको ऑटोमेटिकली मिल रहा है, तो यहाँ पे क्या ग्रो होगा? आइडियल वी आइडियल क्रॉप कौन सा होगा? आइडियल क्रॉप होगा राइस, क्योंकि वो ऑलरेडी सराउंडेड बाय वाटर है और पैडी को ग्रो करने के लिए या राइस को ग्रो करने के लिए बहुत सारा पानी चाहिए होता है। तो ये एक आइडियल क्रॉप हुआ साउथ तमिलनाडु में, साउथ इंडिया में, राइट। तभी वहाँ के लोग क्या खाते हैं? तभी वहाँ के लोग चावल से बनी हुई चीज़ें खाते हैं। तो village is surrounded by low hill, जो विलेज है वहाँ पे हल्की हल्की हिल्स भी हैं। And paddy is a main crop, paddy grow होता है, ठीक है। इरिगेटेड लैंड्स के अंदर most of the families earn live through agriculture. और जो फार्म एक्टिविटीज़ हैं, बहुत सारी लोग जो सर्वाइव कर रहे हैं वो एग्रीकल्चर के थ्रू ही सर्वाइव कर रहे हैं। चलिए देखा जाए तो कुछ ऐसे ही ट्रांसप्लांटिंग होती है पैडी की, बैक ब्रेकिंग वर्क। तो ये क्या हो रहा है कि इसको पीठ, बैक ब्रेकिंग यानी कि उठाना पड़ता है, ट्रांसप्लांट करना पड़ता है, ठीक है। हम रोज़मर्रा की ज़िंदगी में इतना झुकना उठना करेंगे तो ये बैक हमारी दर्द होगी, ठीक है। अभी तो हम यंग है, इतनी बैक दर्द नहीं होगी, लेकिन ये लोग आपको लग रहा है कोई यंग है इतना, ठीक है। ये लोग देखो, ये फार्मर्स जो आपको लग रहे हैं, जो क्रॉप ग्रो कर रहे हैं, क्या ये हमारी तरह यंग है? No, they are old people and they have to survive. So they have to survive with the you know work, and the work they are doing is growing paddy, transplanting paddy. तो इसमें क्या लगता है? बहुत सारी मेहनत लगती है और हमारी बैक एक भी होती है। So it is a back breaking work, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं और यहाँ पे हम बात करते हैं कि इसके अलावा यहाँ पे क्योंकि साउथ इंडिया आपको पता है फेमस है फॉर कोकोनट ऑल्सो, तो यहाँ पे कोकोनट ग्रूव्स भी हैं। There are lot of plants और we can say there are lot of, uh, पेड़ जिसको ट्रीज बोलते हैं, जो कोकोनट ट्रीज हैं अराउंड। इसके अलावा cotton, sugar cane and, uh, plantain are also grown. There are mango orchard, orchards, तो मैंगो ऑर्चर्ड्स भी हैं, कोकोनट ग्रूव्स भी हैं, तो ये सारी चीज़ें पाई जाती हैं और ये कहीं ना कहीं बेची भी जाती हैं।
ठीक है, अब बात करते हैं कुछ ऐसे फार्मर्स की। ठीक है, अब हम बात करते हैं फार्मिंग की। सबसे पहले हम क्या बात कर रहे हैं, फार्मिंग की। तो चैप्टर आपको बहुत सारे अलग-अलग नाम के फार्मर्स बताता है, चैप्टर आपको बहुत सारे अलग-अलग फार्मर्स के बारे में बताता है, लेकिन मुद्दे की बात क्या है जो आपको समझने वाली है कि जब हम फार्मर्स की बात करते हैं, ठीक है, फार्मर्स क्या कर रहे हैं, फार्मर्स कर रहे हैं फार्म एक्टिविटी। क्या कर रहे हैं, फार्म एक्टिविटी, यानी कि ग्रो कर रहे हैं पैडी। ठीक है, फार्म एक्टिविटी यानी कि ग्रो कर रहे हैं पैडी। तो कितने टाइप के फार्मर हुए, यहाँ पे हम डिवाइड करते हैं फार्मर्स को दो ग्रुप्स के अंदर। किस में डिवाइड कर रहे हैं, दो ग्रुप्स में। अब स्कूल के बुक के अंदर तो दो तीन अलग-अलग नाम दिए गए हैं, राइट, लेकिन हम समझ लेते हैं कि एग्जैक्टली बोलना क्या चाह रहा है चैप्टर। तो चैप्टर क्या बोलना चाह रहा है, वो बोलता है कि जो फार्मर्स अब दो में डिवाइड होते हैं, एक जिनके पास लैंड होता है, जो लैंड ओन करते हैं, एक है जिनके पास लैंड नहीं है, तो वो क्या हुए, लैंडलेस फार्मर्स। और जो लैंडलेस फार्मर्स हैं वो इनके लैंड पे वर्क करते हैं, इनके पास लैंड है और कहीं ना कहीं इनको हम, ठीक है, इनको हम बिग फार्मर्स भी बोल सकते हैं। इनके पास लैंड है और ये लैंडलेस है, तो लैंडलेस वाले सारे फार्मर्स इनके लैंड पे ग्रो करते हैं और तभी वेज से अर्न करते हैं। ठीक है, वेज मिलती है इनको तनख्वाह और उससे क्या करते हैं, अर्न। और कभी किस टाइम पर, अगर हम आपको मैं वो दिखाऊं चक्का साल का, किस टाइम पे वीडिंग होती है, किस टाइम पे सो होता है, जो भी होता है, ठीक है, एग्रीकल्चर का प्रोसेस, तो कुछ टाइम तो ये व्यस्त रहते हैं, बाकी टाइम ये खाली होते हैं। ठीक है, यहाँ तक समझ आया। चलिए अब बात हो रही है ऐसे वर्कर्स की, अब बात हो रही है ऐसे फार्मर्स की जो लैंडलेस हैं, जिनके पास लैंड नहीं है, जिनके पास ज़मीन नहीं है उगाने की, और वो क्या करते हैं, वो उगाते तो ज़रूर हैं क्रॉप, लेकिन किसी और के लैंड पे। तो अगर आप किसी और के लैंड पे क्रॉप ग्रो कर रहे हो तो क्या आपका हक है पूरा उसके लैंड पे? नहीं है। तो आप जो भी ग्रो कर रहे हो आपको उसका शेयर देना पड़ता है। ठीक है, या तो आप उसकी जो लैंड ओनर है उसकी हुकूमत से चलते हो या फिर आप उसको ऑलमोस्ट सारा शेयर देते हो। तो क्या होता है, जब भी हम व्हील की बात करें, ये एक आता है, ठीक है, अ, चक, चक्रा, और एक किसका चक्रा है, एग्रीकल्चर चक्रा। अगर हम बात करें जनवरी से हमारा मंथ स्टार्ट होते हैं, ठीक है, जनवरी से, अ, ईयर स्टार्ट होता है। सो जनवरी, फरवरी, मार्च, अप्रैल में ये पाँच महीने ऑलमोस्ट खाली होते हैं। ये पाँच महीने क्या है, यहाँ पे जो फार्मर्स होते हैं दे सिट आइडल। आइडल यानी कि खाली। क्यों खाली बैठते हैं? क्योंकि एक्चुअली में जो बाकी हाफ ऑफ द ईयर होता है वो ज़्यादा बिजी होता है, यानी कि जैसे ही जून का महीना आता है, जुलाई का महीना आता है, यहाँ पे क्या होता है, अगस्त का महीना आता है, ये तीन महीने कुछ वेदर कंडीशंस के हिसाब से या फिर अगर हम बोले कुछ ज्योग्राफिकल एंड क्लाइमेटिक सीजन के हिसाब से, these three months are best to grow crops. तो यहाँ पे क्या करते हैं, वो रेडी करने लग जाते हैं अपनी सॉइल को, वो रेडी करने लग जाते हैं अपनी, क्योंकि यूजुअली अगर आप इंडिया का क्लाइमेट देखोगे तो मानसूनल टाइप ऑफ क्लाइमेट है, यानी कि यहाँ पे हमारा ऑलमोस्ट मानसून स्टार्ट हो जाता है। और अगर हम क्रॉप को ग्रो करेंगे तो हमें पानी तो चाहिए, natural water that is given by the rains, ठीक है, तो हमें इरिगेशन तो चाहिए, तो हम वही टाइम चूज करते हैं ग्रो करने का जहाँ पे हमें इरिगेशन नेचुरली प्रोवाइड हो जाए। क्योंकि ये विलेजेस की बात हो रही है, अगर हम विलेजेस की बात ना करते तो आजकल तो हम हर महीने उगा सकते हैं, because we have not natural but man made irrigation facilities, अलग अलग इरिगेशन फैसिलिटीज बन चुकी हैं, तो हम ग्रो कर सकते हैं कभी भी। बट जो विलेजेस हैं, जब भी हम विलेजेस की बात करते हैं, और याद रहे we are talking about village जो कि रूरल एरियाज के विलेज हैं, we are talking about village जो रूरल एरियाज के विलेज हैं, they are completely rural based and completely we are doing rural activity. तो यहाँ पे they start preparing saplings, they transplant, कि उनको छोटे लेवल पे प्लांट करके फिर उसको बड़े लेवल पे लेके जाना, ठीक है। फिर दिस टाइम सितंबर अक्टूबर में हल्का हल्का शुरू हो जाता है, बट प्लांट्स के अलावा कई बार क्या होता है, कुछ वीड्स उग जाते हैं, यानी कि अनवांटेड प्लांट्स। तो यहाँ पे अनवांटेड प्लांट्स की क्या होती है, अनवांटेड प्लांट्स की छटाई हो जाती है, अनवांटेड प्लांट्स की क्या हो जाती है, छटाई हो जाती है। फिर नवंबर दिसंबर and a bit of January, ठीक है, a bit of January like starting of the January, ये हार्वेस्टिंग टाइम होता है, यानी कि आप जो आपने क्रॉप बोए वो आपको हार्वेस्ट हो जाते हैं, यानी कि पूरी फुल फ्लेजेड ग्रो हो जाते हैं। और जब ये ग्रो हो जाते हैं, यही फेस्टिवल भी बनाया जाता है जनवरी की स्टार्टिंग में ऑफ हार्वेस्टिंग, लोहड़ी बनाई जाती है। सम अदर पार्ट्स में कुछ और फेस्टिवल्स भी बोल जाते हैं, बट जैसे कि पंजाब, हरियाणा यहाँ के बहुत ज़्यादा फेमस है। यहाँ पे हम सिर्फ साउथ इंडिया की बात करें तो यहाँ पे भी फेस्टिवल्स ग्रो, अ, फेस्टिवल होते हैं जिसको हार्वेस्टिंग फेस्टिवल बोला जाता है। और यहाँ पे क्या होता है, the other half of the year के अंदर बहुत सारे लोग क्या होते हैं, व्यस्त हो जाते हैं, बहुत सारे फार्मर्स रिक्वायरमेंट हो जाती है, बहुत सारे फार्मर्स की, अ, वो हो जाती है, यू नो, नीड हो जाती है कि वो हार्वेस्टिंग भी करें। तो यानी कि अगर हम देखें ये वाला टाइम अगर बिजी होगा तो ये वाला टाइम पूरा का पूरा खाली है। और एक और बात कि वीडिंग से लेकर हार्वेस्टिंग तक भी थोड़ा थोड़ा टाइम बच जाता है जब क्रॉप पूरा फुल फ्लेज ग्रो होता है, ठीक है। तो यहाँ पे फा-, जो फा-, फार्मर है, चाहे वो लैंडलेस हो चाहे वो लैंड ओनर हो, वो खाली होता है, सिट आइडल। यानी कि सबसे खास हम जिनकी बात करें लैंडलेस फार्मर्स की, वो तो बिल्कुल खाली हो जाते हैं।
सो, इसीलिए वो कुछ ना कुछ और करते रहते हैं, इसीलिए वो कुछ ना कुछ और यानी कि कोई और एक्टिविटी करते हैं जिससे वो भरपेट खाना खा सकें, जिससे वो भूखे पेट सोए ना। ठीक है, चलिए let's proceed further. All right, poor families in rural areas. हम यहाँ पे पुअर फैमिलीज की बात कर रहे हैं, रूरल एरियाज की। Poor families in rural area often spend a lot time every day collecting firewood because उनको every day survive करना है, तो firewood के उनके ऊपर खाना बनता है। Getting water, water लाना पड़ता है, घर में मोटर नहीं लगी है तो कुएं से लाना है, राइट। ग्रेजिंग देयर कैटल, क्योंकि कैटल ही है उनके पास जिससे वो और चीज़ें कर सकते हैं, लाइक सोइंग कर सकते हैं, ठीक है। तो हमने कैटल को, कैटल का मतलब क्या हुआ, कैटल कुछ ऐसे एनिमल्स होते हैं जो हेल्प करते हैं फार्मर्स को क्या करने में, जो हेल्प करते हैं फार्मर्स को उनकी रोज़मर्रा की ज़िंदगी को अ बिट ईजी बनाने के लिए। जैसे कि कुछ अगर कुछ, कुछ के पास काउ होती है तो they can get milk from that, ठीक है। तो वो उनको ग्रेज भी तो करेंगे, उनको खाना भी तो खिलाएंगे। तो ग्रेजिंग देयर कैटल का मतलब कि वो अपने, अ, जो भी कैटल है, चाहे गोट है, चाहे उनके पास ऑक्स है, चाहे ऑक्सन है, चाहे काउ है, तो उनको भरपेट ग्रेज कराते हैं, चराते हैं ग्रास, तो उनको लेके जाना पड़ता है चराने के लिए। Even though they do not earn any money from these activities, ये वाली एक्टिविटीज है वो पैसा नहीं कमाते, ये एक्टिविटीज़ वो पर्सनल यूज़ के लिए करते हैं। ये एक्टिविटी पर्सनल क्यों करते हैं, ताकि वो क्या हो जाए, वो सर्वाइव कर सकें, दे कैन सर्वाइव, ताकि वो रोज़ की जो डेली ज़िंदगी उसको जी सकें। Okay, they do it them, they have to do them for their household. घर का, घर चलाने के लिए every day they have to do this hustle, ठीक है, तभी ये रूरल लाइवलीहुड है। इसके अलावा हम बात करें, the family needs to spend time doing this as they are not able to survive the, uh, on the little money then, क्योंकि वो बहुत ही कम कमाते हैं, ठीक है। क्योंकि आप अगर आप देखो कि एग्रीकल्चर वाले जो हैं वो पाँच छः महीने तो खाली बैठे हैं, तो छः महीने क्या कर लेंगे वो, छः महीने में तो छः महीने अगर खाली बैठे हैं और अगर वो पैसे हैं, पैसे तो उनके पास एक महीने के सर्वाइव करने के, बाकी पाँच छः महीने क्या करते हैं, तो ये काम उनको करना पड़ता है ताकि वो क्या हो जाए, सर्वाइव कर लें। तो ये आंकड़ा आया है two fifth of the rural families, ठीक है, two fifth of the rural families are agriculture labourers. तो अगर हम देखें, अगर हम इसको इक्वली हाफ में डिवाइड करें, one two three four and five, ये टोटल अगर हम देखें कि कंट्री है हमारी, total area of the country है, इसके अंदर ये वाला एरिया सो टू बाय फाइव, ठीक है, इतने लोग, इतने लोग एग्रीकल्चर में व्यस्त हैं, एग्रीकल्चर लेबरर हैं, जो लेबर करते हैं या तो किसी और के लैंड पे या तो अपने छोटे लैंड पे, ठीक है। चलिए नेक्स्ट देखते हैं। Not being able to earn throughout the year because पाँच छः महीने तो खाली बैठे हैं, थ्रू आउट द ईयर नहीं अर्न कर पाते, थ्रू आउट द ईयर यानी कि बारह महीने काम कर रहे हैं, वो बारह महीने काम ही नहीं कर पाते एग्रीकल्चर के लिए। सो फोर्स पीपल, ये कहीं ना कहीं फोर्स करता है लोगों को, फोर्स वर्ड याद रखना, ये कहीं ना कहीं प्रेशर डालता है, फोर्स डालता है लोग के, बिकॉज छः महीने खाली बैठना is is not a you know small thing, it's a very big thing. तो इसी चक्कर में वो क्या करते हैं, many rural areas travel long distances in search of work. तो वो काम के लिए शहर आते हैं, माइग्रेट करते हैं, ट्रैवल करते हैं कभी-कभी पर्टिकुलर सीजन में, यानी कि पाँच से छः महीने के लिए वो किसी शहर में आके काम करते हैं। तो जैसे देखते हैं वहाँ फसल उगना शुरू हो गई तो वापस चले जाते हैं गांव के अंदर। सुना होगा आपने कई लोगों को कि हम गांव जा रहे हैं, हम पाँच छः महीने बाद आएंगे, तो क्या करते हैं वहाँ पे, वो एग्रीकल्चर करते हैं। कोई कहता है ना कि नहीं मुझे, मैं गांव से अभी आया हूँ, मैं फ्री हूँ छः महीने के लिए या पाँच महीने के लिए, तो मैं यहीं रहूँगा, तो क्या कर रहे हैं वो, वो यहाँ पे जॉब ढूंढ कर ढूंढने आए हैं, वो माइग्रेट किया उन्होंने पाँच छः महीने के लिए, फिर वो एग्रीकल्चर करने जाएंगे, पाँच छः महीने कुछ तो काम करना है ना उनको, right. I hope this is clear. तो ये तो हो गए ऐसे land, land owners, landless farmers, labourers sorry, जो किसी और के लैंड पे काम कर और जो पुअर हैं। एक कैटेगरी और आती है जो किन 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 लोगों के पास खुद ही लैंड होता है, ठीक है। ये तो हो गए लैंडलेस, ठीक है, ये तो हो गए लैंडलेस। एक होते हैं, चलिए अब कैटेगराइज और डिवाइड करते हैं। जब भी हम फार्मर्स की बात करते हैं या फार्म लेबरर्स की बात करते हैं, ठीक है, फार्म लेबरर्स की बात करते हैं, तो सबसे पहले तो आ गए हमारे बिग, अब यहाँ पे डिवाइड करें big farmers, big word use कर रहे हैं हम, ठीक है, या फिर बिग लैंड ओनर्स जिनके पास ज्यादा लैंड है, ठीक है। एक कैटेगरी और आती है जो स्मॉल फार्मर्स हैं, स्मॉल फार्मर्स यानी कि जिनके पास स्मॉल लैंड है। स्मॉल लैंड कितना, इतना बस। आप कंपेयर करो ये वाला प्लॉट और ये वाला प्लॉट, कितनी बड़ी बात है। इसके अलावा एक थर्ड कैटेगरी आती है जो हम अभी पढ़ चुके हैं, जो लैंडलेस हैं, जिनके पास नो लैंड, लैंड ही नहीं है। On the other hand they are poor. अभी इनकी कहानी हमने कर ली है, अब हम बात करने आए इनकी कहानी के ऊपर, ठीक है।
ये क्या करते हैं, इनके पास अपना लैंड होता है, जो स्मॉल फार्मर्स होते हैं, ठीक है, इनके पास अपना लैंड होता है लेकिन बहुत छोटा होता है। तो यहाँ पे ग्रो करने के लिए इनको क्या चाहिए, इनको चाहिए क्रॉप्स, इनको चाहिए फर्टिलाइजर। काम तो आता ही है, है तो फार्म लेबरर्स ही ना, लेकिन क्या है कि इनके पास छोटा लैंड है और छोटे लैंड के लिए भी तो आपको क्रॉप चाहिए, इरिगेशन फैसिलिटी चाहिए, आपको पेस्टिसाइड चाहिए, कीटनाशक चाहिए, फर्टिलाइजर्स चाहिए, राइट। तो यहाँ क्या करेंगे, ये करते हैं लोन लेते हैं। और कई बार ये डिपेंड होते हैं किसके ऊपर, दे डिपेंड ऑन एग्रीकल्चर। हम बात कर रहे हैं किसकी, स्मॉल फार्मर्स की, ठीक है। तो जो स्मॉल फार्मर्स होते हैं इरिगेशन के लिए, for irrigation they depend on natural rainfall, rainfall के ऊपर डिपेंड करते हैं। और बाई चांस रेन नहीं आती तो क्या होता है, ठीक है, डिपेंड ऑन रेनफॉल। अगर रेनफॉल नहीं आई तो कहीं ना कहीं इनका क्रॉप भी खराब हो जाता है। तो क्या हुआ सर्कमस्टांस, क्रॉप खराब हो गया, क्रॉप फेलियर हो गया, ठीक है। तो और इनको क्या चाहिए होता है, what do they need, they need agriculture तो करते हैं ना, और एग्रीकल्चर के लिए करते कहाँ है सबसे पहले, on small plot of land, ठीक है, स्मॉल प्लॉट ऑफ लैंड पे करते हैं, यानी कि छोटे एरिया पे करते हैं। और छोटे एरिया पे करने के लिए इनको क्या चाहिए, इनको पेस्टिसाइड चाहिए, इनको चाहिए पेस्टिसाइड के अलावा फर्टिलाइजर्स चाहिए, ठीक है, टूल्स चाहिए, टूल्स एंड मशीनरी चाहिए, कैटल चाहिए, डेफिनेटली इनको लोग चाहिए, लोग तो खुद इनकी फैमिलीज कर लेती हैं वर्क। इसके अलावा लैंड इनके पास है, इरिगेशन के लिए डिपेंड ऑन रेनफॉल, ठीक है, वाटर के लिए डिपेंड ऑन रेनफॉल। इसके अलावा दे नीड कैटल, ठीक है, कैटल जिन, जिनकी मदद से ये कर सकते हैं, ठीक है, and seeds of course, seeds भी चाहिए। चलिए इनके बारे में पढ़ते हैं। और बाई चांस अगर रेन नहीं आई तो दे बिकम वेरी सैड। और एक और बात कि इनके पास अपना लैंड है तो ये सारी चीजें इनके पास नहीं है, because they do not, they also, they are not rich, they are small farmers. तो ये क्या करते हैं, ये सारी चीजों लेने के लिए, ये सारी चीजें लेने के लिए ये क्या करते हैं, ये उधार लेते हैं, ये लेते हैं लोन, ठीक है, ये लेते हैं लोन। लोन का दूसरा नाम क्या है, डेप्ट, ठीक है, लोन लेते हैं, उधार लेते हैं, और ये उनके ऊपर कर्जा चढ़ जाता है, कर्जा लेते हैं। किससे लेते हैं अब ये डेप्ट, किससे लेते हैं, डेट यानी कि लोन किससे लेते हैं, लोन लेते हैं फ्रॉम बिग फार्मर्स। जो बड़े फार्मर्स थे उनसे ये उधार मांगते हैं, या फिर हम बोले जो मनी लेंडर्स थे, ठीक है। चलिए आ जाइए एक बार ये देखिए, ये स्मॉल फार्मर्स बड़ी सारी चीज़ों के लिए लोन लेते हैं फ्रॉम द बिग फार्मर्स या बिग लैंड ओनर्स, ठीक है। और बाई चांस इनकी फसल, और बाई चांस इनकी फसल नहीं उगी, ठीक है, बाई चांस रेन नहीं आई, फसल नहीं उगी, तो इनके ऊपर चढ़ जाता है कर्जा। इनके ऊपर क्या चढ़ जाता है? कर्जा, ठीक है, क्योंकि इन्होंने उधार लिया था, फसल अच्छी होगी उसको बेचेंगे और बेच के जो पैसा मिलेगा वो उससे उ-, उधार जो लिया वो चुका देंगे। क्योंकि इनके पास छोटा लैंड होता है, क्योंकि इनके पास क्या होता है, छोटा लैंड होता है, ये चाहते हैं कि हम अपने लैंड पे ही ग्रो करें, ठीक है, अपने लैंड पे ही ग्रो करें। और जब ये ग्रो करते हैं इनको फर्स्ट फर्टिलाइजर भी चाहिए, सॉइल भी अच्छी इनको फर्टाइल करनी है, पेस्टिसाइड भी चाहिए, कीटनाशक, ठीक है, कीड़ा ना लग जाए। फिर इनको नेचुरल रेनफॉल, अ, इनको इरिगेशन के नेचुरल रेनफॉल पे क्या करना पड़ता है, डिपेंड करना पड़ता है। सीड चाहिए, तो सारी चीज़ों के लिए इनके पास इतना मनी नहीं होता, तो दे बोरो, बोरो यानी कि दे टेक अ लोन, ठीक है, वर्ड आता है बोरो, बोरो यानी उधार लेते हैं, और उधार कई बार नहीं चुका पाते। रीजन क्या होता है कि ये उधार लेते हैं, ठीक है, रीजन क्या होता है, तो स्मॉल फार्मर्स क्या करते हैं, स्मॉल फार्मर्स, ठीक है, small farmers in order to, ठीक है, यहाँ लिख देते हैं line, in order to buy agriculture supplies, agriculture की सप्लाईज को बाय करने के लिए ये लेते हैं, ये करते हैं बोरो। बोरो किससे करते हैं? बोरो करते हैं बिग लैंड ओनर से, बिग फार्मर। बिग फार्मर कौन है? बिग लैंड ओनर भी है, जिसके पास बड़ा लैंड है, और लैंड के अलावा वो मनी लेंडर भी, मनी भी प्रोवाइड करता है। क्या है? मनी लेंडर है, ठीक है। किस आस में? होपफुल रहते हैं, ठीक है। स्मॉल फार्मर क्या रहता है? होपफुल रहता है, होपफुल रहता है कि अगर, ठीक है, क्या रहता है? होपफुल रहता है। होपफुल क्या है कि अगर बाई चांस एग्रीकल्चर की फसल यानी कि जो हार्वेस्ट है, ठीक है, फसल लिख दूं, फसल, फसल यानी कि जो हार्वेस्ट है वो बढ़िया हुई, यानी कि वो हुई गुड, तो मैं जो बोरो किया था I will repay the borrowed amount, I will repay the loan. Loan यानी कि जो हम उधार लेते हैं, जो बोरो करते हैं, लेकिन कई बार वो चुका नहीं पाता है, not being able to रे, बट समटाइम्स, ठीक है, समटाइम्स हम लिख देते हैं not able to, not able to repay, not able to repay, तो क्या चढ़ जाता है इनके ऊपर? चढ़ जाता है डेट। इनके ऊपर क्या चढ़ जाता है? डेट, यानी कि कर्जा।
क्या चढ़ जाता है? कर्जा। बिकॉज अब रीजंस क्या है नॉट एबल टू रीपे के रीजंस क्या है? नॉट एबल टू रीपे के रीजंस हैं। सबसे पहला रीजन आ गया, ठीक है, रीजन आ गया, रेनफॉल नहीं हुई, रेनफॉल नहीं हुई, महँगा पेस्टिसाइड नहीं खरीद पाए, ठीक है, और जो पेस्टिसाइड खरीदा था वो खराब था या फिर वो अच्छा नहीं था, अच्छी क्वालिटी का नहीं था, तो क्या लग गया? कीड़ा लग गया, क्रॉप ही टोटल फेल हो गया, क्रॉप ही टोटल क्या हो गया? फेल हो गया। और इस चक्कर में वो एबल टू रीपे नहीं कर पाए स्मॉल फार्मर्स बिग फार्मर्स को, और इस चक्कर में उनके सिर पे चढ़ गया डेट और वो हो गए एक सिचुएशन में पड़ गए जिसको बोलते हैं डेट ट्रैप। वो डेट ट्रैप की सिचुएशन में फॉल हो गए और इस चक्कर में वो रीपे नहीं कर पाएँगे, उनके पास कुछ नहीं बचा। So this is when we can say they are caught in debt, ठीक है। और रिसेंट ईयर ये भी देखा गया है बहुत ज़्यादा डिस्ट्रेस हो जाता है, यानी कि बहुत ज़्यादा नुकसान होने के कारण फार्मर्स बहुत ज़्यादा सैड हो जाते हैं, ठीक है, among farmers. This has also resulted in, this has also resulted in many farmers committing suicide. Suicide यानी आत्महत्या, वो अपनी जान ले लेते हैं बिकॉज वो डेप्ट ट्रैप में पड़ जाते हैं, ठीक है। अगेन अ सैड सिचुएशन। इसके अलावा जैसे कि हम लार्ज कैटेगरी पे आते हैं, कहाँ गया हमारा जो हमने सबसे पहले किया था, ये रहा, ठीक है। हमने लैंडलेस की बात कर ली, हमने स्मॉल फार्मर्स की बात कर ली। अब बात आती है कि जो बिग फार्मर्स होते हैं, चलिए फाइंड आउट करते हैं इनके बारे में कि लार्ज फार्मर्स यानी कि बिग फार्मर्स जो होते हैं, जो लैंड ओनर्स होते हैं, जो लैंड उनका खुद का होता है, जो लैंड को थोड़ा बहुत उधार दे देते हैं कुछ टाइम के लिए, वो क्या करते हैं, ठीक है। चलिए, these large farmers cultivate most of the land in the village. तो अगर मैं बोलूं तो फॉर एग्जांपल मैं बोलूं ये है टोटल विलेज, ठीक है, ये है टोटल विलेज। जो इंडिपेंडेंट फार्मर्स है, जो छोटे-छोटे फार्मर्स हैं, हो सकता है उनके पास सिर्फ इतना लैंड हो, उसके अंदर भी जो छोटे-छोटे फार्मर्स हो उनके पास छोटे-छोटे लैंड हो, ज़्यादा बड़े ना हो, ठीक है, छोटे-छोटे लैंड हो, ज़्यादा बड़े ना हो। ये अलग-अलग फार्मर्स हैं, ठीक है, अलग-अलग प्लॉट्स हैं जिनके, जिसको हमने स्मॉल फार्मर्स बोला, जिनको हमने क्या बोला, स्मॉल फार्मर्स। लेकिन अगर हम देखें ये वाला पार्ट तो स्मॉल फार्मर्स का था जिनके बारे में हम पढ़ चुके हैं, स्मॉल फार्मर्स, ठीक है, जिनके पास लैंड है लेकिन बहुत ही ज़्यादा छोटा है। ये वाला सारा पार्ट जो है ये किसका है, बिग फार्मर्स का, या फिर हम बोले लार्ज फार्मर्स का। तो पहली लाइन क्या है, large farmers cultivate most of the land in village. Most of the land तो कल्टीवेट जो कर रहे हैं वो लार्ज फार्मर्स कर रहे हैं। A large part of the land is produce sold in the market. इनका ही जो प्रोड्यूस होता है वो बिग फार्मर्स जो प्रोड्यूस करते हैं, जो प्रोड्यूस करते हैं, बिग फार्मर्स जो प्रोड्यूस करते हैं वो ही सोल्ड करते हैं इन द मार्केट, वो ही सोल्ड करते हैं इन द मार्केट। और many of them have started the other business. और अदर बिजनेस क्या है? मनी लेंडिंग, दुकान खोल लेते हैं, ट्रेडिंग शुरू कर देते हैं, स्मॉल फैक्ट्री सेटअप कर लेते हैं। यानी कि इनके पास ज़्यादा प्रोड्यूस आता है, जब ज़्यादा प्रोड्यूस आता है तो ये बेचेंगे तो इनके पास ज़्यादा क्या आएगा, ज़्यादा पैसा आएगा। तो ज़्यादा पैसे से वो क्या करेंगे, सेविंग कर सकते हैं। ज़्यादा पैसा आ रहा है बिग फार्मर्स के तो सेविंग करेंगे, उसके बाद बाकी सारा पैसा वो या तो फैक्ट्री में सेटअप कर देते हैं या तो छोटी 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 स्केल पे छोटी फैक्ट्री बनाते हैं, बिजनेस करते हैं, मनी लेंड कर देते हैं और इंटरेस्ट से और कमाते हैं। राइट, समझ आ गया? चलिए आगे बढ़ते हैं। सो, इसके अलावा वो क्या करते हैं, फार्मिंग के अलावा भी और एक्टिविटीज है। Many people in the rural areas depend upon collection from the forest. ठीक है, एक तो होगी फार्मिंग। ठीक है, यहाँ पे हम देख लेते हैं कि हमने एक्टिविटीज जो देखी विलेज के अंदर, विलेज के अंदर हमने क्या क्या देखा, रूरल विलेज हम लिखते हैं सबसे पहले रूरल लाइवलीहुड। ठीक है, what is this, this is rural livelihood. अब जहाँ तक चैप्टर पढ़ा है वहां तक रिविजन कर लेते हैं। rural livelihoods, ठीक है, rural livelihoods. तो सबसे पहले हमने देखा कि रूरल लाइवलीहुड के अंदर हम देखते हैं विलेज, और विलेज के अंदर हम देखते हैं अलग-अलग तरीके की एक्टिविटी हो रही है। एक होती है फार्म एक्टिविटी और एक हम देखते हैं नॉन फार्म एक्टिविटी। ठीक है, मैं एक दो एग्जांपल लिख रही हूँ लेकिन आपकी बुक में बहुत सारे एग्जांपल लिखेंगे। नॉन फार्म एक्टिविटीज हो गई आपकी, ठीक है, और एक होगी सर्विसेज। ये तीन एक्टिविटीज देखी गई हैं। ठीक है, सर्विसेज। तो फार्म के अंदर क्या हो रहा है, एग्रीकल्चर हो रहा है। ठीक है, यहाँ पे क्या हो रहा है, एग्रीकल्चर हो रहा है, और एग्रीकल्चर के अंदर ओ, ओ ठीक है, फार्म के अंदर क्या हो रहा है, एग्रीकल्चर हो रहा है, और एग्रीकल्चर और ये क्या कर रहे हैं, पैडी ग्रो कर रहे हैं। सर्विसेज कैसे होगी, टीचर्स, ठीक है, नर्सेज, टी बार्बर्स, ठीक है, समझ आ गया। नॉन फार्मिंग होगी बास्केट वीविंग, ठीक है, ब्लैक स्मिथ हो गए, पॉटरी हो गई। ठीक है, यहां तक समझ आया। जब हमने ये कर लिया, अब हमने किया फोकस फार्म पे, हमने क्या किया, फोकस किया फार्म पे। ठीक है, चलो इसी को ही कॉपी करते हैं। हमने किया फोकस फार्म पे, और जब हमने फोकस किया फार्म पे ठीक है, जब हमने फोकस किया फार्म पे तो यहाँ से निकले। बेटा वन मोर थिंग, आपको अगर इस lecture के नोट्स चाहिए तो you can always go to PW app, ठीक है, वहाँ पे आपको ये सारे नोट्स मिल जाएंगे, क्योंकि ये कई बार आपकी रिविजन में हेल्प करेंगे आपके नोट्स, ठीक है। ये जो नोट जैसे आपके भैया दीदी बनाते हैं उड़ान में, नींव में, उमंग बैच में, ठीक है, ये आप बना सकते हो और आप बना के सकते हो। आप PW के ऐप पे जाओ, भैया दीदी जहाँ पढ़ते हैं सेम ऐप ही है, वहाँ पे जाओ, champs batch में class 6 में SST के अंदर आपको सारे नोट्स मिल जाएंगे, चैप्टर 1 से लेके अभी तक जितने चैप्टर्स पढ़ाए हैं, ठीक है। तो ये भी इंपॉर्टेंट चीज़ है जो मैडम पढ़ा रही है यहाँ पे, ठीक है। अब बात करते हैं कि फार्म एक्टिविटीज़ भी आगे क्या हो जाती है, ड-, डाइवर्ट हो जाती हैं, ठीक है। किसके अंदर डाइवर्ट होती हैं? तीन में। तो ये तीन कैटेगरीज क्या हैं? ये हो गए हमारे लैंडलेस लेबरर्स, ठीक है, लैंडलेस लेबरर्स जिनके पास लैंड नहीं है। फिर आगे हमारे स्मॉल फार्मर्स, ठीक है, स्मॉल फार्मर्स जिनके पास लैंड है लेकिन बहुत थोड़ा सा है। फिर हो गए हमारे बिग लैंड ओनर्स, फिर हो गए हमारे बिग लैंड ओनर्स, यानी कि बिग, बिग लैंड ओनर्स बोलो या फिर बोलो बिग फार्मर्स या फिर मनी लेंडर्स, ठीक है, यहाँ तक समझ आ गया। उसके बाद हम बढ़े हैं कि जैसे हमने एक्टिविटीज़ देखी, इसके अलावा नॉन फार्म एक्टिविटीज़ के अंदर, ठीक है, नॉन फार्म एक्टिविटीज़ के अंदर एक और टाइप ऑफ एक्टिविटीज़ हो रही हैं जो हम इसको इन डिटेल पढ़ेंगे अब, ठीक है। तो एक्टिविटीज़ क्या हैं, इसके अलावा वो कमाते कैसे हैं, ठीक है, रूरल लाइवलीहुड कमा कैसे रहा है, एक और कैटेगरी बना देते हैं यहीं पर ही। How they are earning, they are earning through dairy, dairy भी कर रहे हैं, यानी कि दूध बेच के कमा रहे हैं, डेयरी कर रहे हैं, ठीक है, और फिशिंग कर रहे हैं। ये भी दो एक्टिविटीज आ गई हैं, ठीक है, ये भी दो एक्टिविटीज और जुड़ गई हैं, ये भी कर रहे हैं और ये भी कर रहे हैं। चलो आगे देखते हैं। Similarly selling milk to the village cooperative society, आने की यहाँ पे वो दूध, अ, मिल्क करते हैं और वो बेचते हैं आने, अ, आगे वाली, ठीक है, कोऑपरेटिव सोसाइटी में। और taking milk to the nearby town में be the main source of livelihood for some families. कुछ फैमिलीज ना लैंड ग्रो, ना किसी और के लैंड पे ग्रो कर रही हैं, ना वो अपने लैंड पे ग्रो कर रही हैं, वो क्या कर रही हैं, वो मिल्क, मिल्किंग करती हैं, यानी कि वो दूध निकालती हैं काउज एंड बफलो से और मे बी गोट से, और वो आगे देती दी हैं इन, uh, uh, लार्ज अमाउंट सोसाइटी को, कोऑपरेटिव सोसाइटी जो आगे उसकी शायद वो करता है, लगा लो कि आप उसको प्रमोशन कह लो, किसी ब्रांड के अंडर बेचता है, लेकिन ये काम कर रहे हैं और ये इनका मेन सोर्स ऑफ इनकम है।
इसके अलावा कुछ ऐसी फैमिलीज हैं जो सिर्फ फिशिंग कर रही हैं, क्योंकि याद रहे हम ये सारे विलेजेस की बात नहीं कर रहे, हम सिर्फ बात कर रहे हैं साउथ इंडियन के तमिलनाडु के विलेज की, ठीक है। हम बहुत सारे विलेजेस की बात नहीं कर रहे हैं, हम सिर्फ साउथ इंडियन विलेजेस की बात कर रहे हैं या फिर सिर्फ तमिलनाडु के विलेज की बात कर रहे हैं। तो यहाँ पे कोस्टल एरिया है, तो यहाँ पे फिशिंग भी हमने देखी है, तो फिशिंग करके वो फिशिंग से भी कमाते हैं, ठीक है। इसके अलावा एक और चीज़ देखी गई है फार्मिंग के अंदर, एक और टाइप ऑफ फार्मिंग है, यहाँ हमारा चैप्टर खत्म हो जाता है, ठीक है। एक और टाइप ऑफ फार्मिंग, अब भी आप कहीं पहाड़ों पे गए हो तो आपने देखा होगा, ठीक है, उस वो टेरेस, वो हिल पूरी टेरेस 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 लगती है, यानी कि सीढ़ियाँ टाइप, ठीक है। तो ये पानी नहीं है, this is all grown, this is all grown paddy, paddy grow हुआ हुआ है, क्योंकि पैडी को पानी चाहिए होता है, तो पैडी ग्रो हुआ हुआ है कहाँ पे, टेरेस के ऊपर, ठीक है। पैडी ग्रो हुआ हुआ है कहाँ पे, टेरेस के ऊपर। हो सकता है इन्होंने ट्राई किया है, इसको क्या बोलते हैं, इसको मैंने पैडी लिख दिया, इसको बोलते हैं टेरेस फार्मिंग। इसको क्या बोलते हैं, इसको बोलते हैं टेरेस फार्मिंग, ठीक है, जिसको सीढ़ी नुमा खेती भी बोला जाता है, टेरेस फार्मिंग, जिसको क्या बोलते हैं, सीढ़ी नुमा खेती, सीढ़ी नुमा खेती यानी कि टेरेस फार्मिंग भी बोला जाता है। चलिए पढ़ते हैं इसके बारे में। ऐसी ही कुछ रियल में देखने में होती है। ये देखो टेरेस, जैसे कि सीढ़ियाँ होती हैं वैसे होता है। और अगर आप पहाड़ों पे जाओ तो इसके बहुत सुंदर नज़ारे होते हैं, वेरी ब्यूटीफुल लगती है, इंडिया में होती है। और ये स्पेसिफिकली हम कहाँ कर रहे हैं, नागालैंड में कर रहे हैं, जो कि नॉर्थ ईस्टर्न पार्ट में पड़ता है, इंडिया के नॉर्थ ईस्टर्न यानी कि नॉर्थ ईस्टर्न पार्ट में पड़ता है ये सीढ़ीनुमा खेती। एंड अगर हम बोले नागालैंड भी, ठीक है। तो आइए इसके बारे में और डिटेल में पढ़ते हैं कि ये क्या है और ये कहाँ पाई गई है, क्योंकि क्वेश्चन स्कूल वाले आपको दे सकते हैं। ये एक विलेज है जिसको ना चिजामी बोलते हैं, जो कि Phek district, Phek, Phek district Nagaland में पड़ता है। चिजामी फेक डिस्ट्रिक्ट नागालैंड, ठीक है। कैसे याद करेंगे, विलेज का नाम है चिजामी, कहाँ पड़ता है, फेक डिस्ट्रिक्ट, नीचे लिखा हुआ है नागालैंड। नागालैंड कहाँ है, north eastern part of India, ठीक है, north eastern part of India में पड़ता है। The people of this village belong to, और ये कहाँ से बिलोंग करते हैं, चाखेसांग कम्युनिटी, कम्युनिटी है ये, कौन सी कम्युनिटी है, और ये क्या करती है, टेरेस कल्टीवेशन करती है, यानी कि टेरेस फार्मिंग करती है। हिल को क्या करते हैं ये, स्लोप्स जो हिल की है उसको काट काट के टेरेस बना देते हैं, यानी कि सीढ़ी, सीढ़ी बनाते हैं, इसका हिंदी में बोलते हैं सीढ़ी नुमा खेती। This means that the land on a hill slope is made into flat plots. ठीक है, ये क्या करते हैं, हिल को यूज कर रहे हैं, नेचुरल रिसोर्स हिल को यूज करके, क्योंकि लैंड कम होता है तो ये हिल्स होती है ज्यादा, तो ये हिल्स को फ्लैट प्लॉट्स में कन्वर्ट कर देते हैं। ठीक है, carved out in steps, steps यानी कि सीढ़ियां। The sides of each plot are raised in order to retain water. जो साइड्स हैं वो ऊपर कर देते हैं ताकि वो पानी गिरे ना, जो साइड्स हैं थोड़ी ऊपर की तरफ कर देते हैं। ठीक है, जैसे कि मैं आपको समझाती हूँ, कुछ समझने की कोशिश करते हैं। ठीक है, तो यानी कि अगर आप देखो ये वाले पार्ट से ही देखो, ये वाले पार्ट से ऊपर ये वाला पार्ट है, तो यानी कि अगर हम इसमें पानी डालेंगे और स्लोप बना देंगे तो पानी तो नीचे चला जाएगा, तो पानी तो नीचे चला जाएगा, तो इसलिए साइड जो होती है वो ऊपर कर देते हैं ताकि पानी उनके बीच में ही रहे। और अगर हमें पैडी ग्रो करना है फॉर एग्जाम्पल, तो पानी तो ज़्यादा चाहिए हमें, तो वो रिटेन रहे, यानी कि बचा रहे, बना रहे। ठीक है, उसके बाद this sides of each plot are raised in order to retain water. Is this allows to stand in the field which is the best for rice cultivation. किसके लिए होता है मेन? पैडी के लिए होता है, जिसको हम बोलते हैं for, famous for rice cultivation. पानी हमें हमेशा हमेशा चाहिए उसके अंदर। इसके अलावा the people of Chizami have their own individual field, तो इनके पास अपनी अपनी इंडिविजुअल फील्ड है, but they also work collectively in each other fields. लेकिन यहाँ पे कोई लड़ाई नहीं है, अपनी अपनी फील्ड होने के बाद भी या they are sharing, sharing is caring, they help करते हैं और भी अपने फ्रेंड्स की। दे फॉर्म ग्रुप्स ऑफ 6 और 8, ठीक है, ग्रुप फॉर्म करते हैं। किसके, कितने के ग्रुप होते हैं, या तो 6 लोगों के या फिर 8 लोगों के। ठीक है, an entire mountain side to clean weeds on it. और वीड, जैसे कि वीडिंग का प्रोसेस होता है, अगर कोई कीड़ा या फिर कोई अनवांटेड प्लांट ग्रो हो गया तो उसको वो क्या करते हैं, वो हटाते हैं। Each group eats together once their work for a day is over. This goes on for several days till the work is completed. तो एक ऐसा ग्रुप की तरह काम करते हैं, एज अ टीम वर्क की तरह काम करते हैं। ठीक है, एज अ टीम वर्क की तरह काम करते हैं, खाते साथ हैं। तो इससे क्या फर्क, इससे क्या समझ आता है कि there is a lot of team work, और टीम वर्क से हम कुछ भी करते हैं तो वो अच्छा होता है। तो सीढ़ी नुमा खेती, अगर आप कहीं घूमने जाओ तो अपने पेरेंट्स को भी बताना कि यस ये हमने पढ़ा है, टेरेस फार्मिंग हमने पढ़ी है, नागालैंड में होती है और इंडिया के ऑलमोस्ट अब हर हिल एरिया में होने लग गई है, and which is also beneficial. ठीक है चिल्ड्रन, विद दिस हमारा एक लास्ट चैप्टर रह जाता है जिसको बोलते हैं अर्बन लाइवलीहुड। तो हमने ये देखा कि रूरल एरियाज के अंदर, है ना, हमने देखा रूरल एरियाज के अंदर कैसे वो रहते हैं, खासकर विलेजेस के अंदर वो कैसे सर्वाइव करते हैं। वो फार्म एक्टिविटीज़ भी करते हैं, वो नॉन फार्म एक्टिविटीज़ भी करते हैं, वो सर्विसेज भी प्रोवाइड करते हैं। इसके अलावा अगर कुछ कई कुछ फैमिलीज हैं जो कुछ नहीं करती तो वो दूध बेचती हैं या फिर वो फिशरीज कर रही हैं, तो कुछ ना कुछ करते रहते हैं वो सर्वाइव करने के लिए कुछ ना कुछ करते रहते हैं वो अपने आप को, अ, सर्वाइव करने के लिए प्लस जीने के लिए, और कुछ ना कुछ काम करते रहते हैं जब फार्मिंग नहीं होती तो, right. Alright children, bye bye, see you next time in the next lecture, जहाँ पे हम अर्बन लाइवलीहुड्स करेंगे। Bye bye children, see you in the next lecture. और उसके बाद हमारा एंटायर, जैसे हमारा एंटायर ज्योग्राफी खत्म हो गया, हमारा एंटायर सिविक्स भी खत्म हो जाएगा। फिर हमारे कुछ चैप्टर बचेंगे हिस्ट्री के, वो भी बहुत जल्द कंप्लीट हो जाएंगे, don't worry. Till then bye bye children, see you soon in the next lecture.